उत्तरपदेश सरकार ने यूपी कॉंस्टेबल भरती की प्रक्रिया को दुबारा शुरू कर दिया है और अब इसके लिए तारीखों का एलान भी कर दिया है जिसमें अभीर्थियों की शारिक कोशल की परिक्षा ली जाती है उन्हें दौड़ना होता है इसके साथ ही तमाम अनित खेलों में उनका प्रक्रिशन देखा जाता है जिस आदार पर चैन होता है लेकिन ये पूरी प्रक्रिया होती कैसी है उस दिन जब अभीर्थी फील्ड कहुंसते तो उन्हें क्या कुछ करना होता है जानने के लिमने बाद की एक फिजिकल ट्रेनर से जो लंबे समय से अभीर्थियों को इस परिक्षा के लिए तयार करा रहे हैं सबसे पहले तो आपको बतादें कि जैसे कि यहां पर एक्षाम करने के बाद भच्चे लोग क्रेप्रेशन करते हैं रहँनिंग के प्रेट्स करते है रहँनिंग क्रेट्स करते हि बाद वहां पर आपको रणिंग क्वालिफाई होने के बाद आपका चेस्ट ना पाजाता है चेस्ट जो की 80 cm होना चाहिए उसके बाद फूलने पर 85 होना चाहिए अगर आप इसमें थोड़ा सा कम बढ़ होता है तो वो थोड़ा सा टाइम दे देते हैं कि आदा घंटे में चेस्ट का क्या है इंक्र इसके लाब और क्या कुछ करवाते हैं उसके बाद मेडिकल टेस्ट होता है मेडिकल टेस्ट में आपको जिस्तें भी आपकी पॉस्चल डेफर्मोटी होती हैं जैसे काई पूसेस लोडूसेस इसकोलिसेस नौक नी बोल एग और हैंड की जो बोन्स होती है ऑग्जी होना जरूरी है